हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका इस नए Video Lecture में। तो आज की भी इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं EDC के इम्पोर्टेंट question के बारे में, ठीक है। इसमें 25 आपका इंपॉर्टेंट question है, वो जो कि very very most important question है, जो कि एग्जाम में आएगा इसी में से, ठीक है। 25 question में से आपका सारा का सारा लगभग 13 से 14 question उसमें आने वाला है, जिसमें से आपको सिर्फ 10 ही करना होगा, ठीक है। तो इन सारे question को जो भी मैं question बताने वाला हूँ उसको अच्छे से पढ़ के जाइएगा, उसको रट के जाइएगा, निश्चित रूप से आप EDC में अच्छे खासे नंबर से पास हो जाएंगे, ठीक है। अगर जो भी question मैं बताऊंगा उसको पढ़ के जाएंगे तो इसमें अच्छे से लिख पाएंगे तो 40 प्लस नंबर आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अपने दोस्तों के पास इस Video Lecture को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी हेल्प हो सके, ठीक है। तो Electronics Devices एंड जो सर्किट है वो पॉलिटेक्निक थर्ड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है उनके लिए है। तो very very most important question first number है, परिपथ आरेख से साधारण सी एम्पलीफायर की वर्किंग को समझाइए, इसके वोल्टेज गेन प्राप्त कीजिए, ठीक है। जो सी एम्पलीफायर होता है उसकी वर्किंग को समझाना है, वो भी चित्र के साथ, ठीक है, डायग्राम के साथ समझाना है। और इसके वोल्टेज गेन का एक फार्मूला होता है उसको भी डिराइव करना है कि वोल्टेज गेन का फार्मूला इसमें कितना होता है, कैसे इसको डिराइव करते हैं। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहला पहला question आपका इसी से आता है, ठीक है। सी एम्पलीफायर से पहला question तो पक्का है, आता है, ठीक है। अगला जो question है, आरसी कपलिंग क्या होता है, या फिर कह सकता है आरसी कपल्ड एम्पलीफायर क्या होता है, दोनों सेम ही चीज है, ठीक है। सर्किट डायग्राम के हेल्प से समझाइए, ये question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको रट के जाइएगा। अगला जो question है, ट्रांसफार्मर कपल्ड एम्पलीफायर क्या होता है, सर्किट डायग्राम की हेल्प से समझाना है, ठीक है। ये question भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस question को भी आपको रट के जाना है। ट्रांसफार्मर कपल क्या, कपल्ड एम्पलीफायर क्या होता है, या फिर ट्रांसफार्मर कपलिंग क्या होता है, सर्किट डायग्राम की हेल्प से इसको समझाना है। तो ये तीनों question आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से पढ़ के जाना है, इसमें से आपके 10 नंबर तो पक्के हैं आने हैं, ठीक है। तो ये तीनों question को आपको रट के जाना है। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट question, पावर एम्पलीफायर को समझाइए और इसके types class A, class B, class A B, class C को भी समझाइए। ये भी question आपका very very most important question है, इस question को भी आपको रट के जाना है। पावर एम्पलीफायर क्या होता है, ठीक है, इसका काम क्या है, और क्लास ए के और class B, class A B, class C जो पावर एम्पलीफायर होते हैं उनका फिगर बना के उनको एक्सप्लेन करना होगा। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लगभग इस EDC के हर एग्जाम में, ठीक है, हर पेपर में इस एक question पूछे जाते हैं। अगला जो question है, निगेटिव फीडबैक क्या होता है, विस्तार से समझाइए, ठीक है। निगेटिव फीडबैक के बारे में आपको समझाना है, वो भी फिगर के साथ।
ठीक है। तो अच्छा से आप इसको फिर, फिर निगेटिव फीडबैक को समझा पाएंगे, अच्छे से लिख पाएंगे, तो इसमें आपको मैक्सिमम नंबर जरूर मिलेगा, ठीक है। तो ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको रट के जाना है। अगला जो question है, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। Colpitts oscillator, Wien bridge oscillator, Hartley oscillator, इन तीनों में से एक question तो आपका जरूर आना है, ठीक है। या तो कॉलपिट ऑसिलेटर आए, या फिर वीन ब्रिज ऑसिलेटर आए, या फिर हार्टले ऑसिलेटर आए। इनका हो सके तो इनका जो सर्किट डायग्राम है उसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। उसके सर्किट डायग्राम को दो तीन बार कॉपी में बना लेंगे, आपका याद हो जाएगा। उसके बाद उसके वर्किंग को थोड़ा सा देख लीजिएगा और उसके वर्किंग को आप जब देखेंगे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि कॉलपिट कैसे वर्क करता है, हॉटले कैसे वर्क करता है, विन ब्रिज कैसे वर्क करता है, ठीक है। तो अगर इनमें से कोई भी एक question आ जाता है तो उसको छोड़ के नहीं आना है, उसको करके आना है। अगला जो question है, क्रिस्टल ऑसिलेटर क्या होता है, विस्तार से समझाइए। क्रिस्टल ऑसिलेटर भी आपका most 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 important question है, इसको भी आपको रट के जाना है, ठीक है। क्रिस्टल ऑसिलेटर क्या होता है इसके बारे में समझाना है, वो भी विस्तार से। तो इसमें आपका दो टाइप होता है, एक पैरेलल मोड होता है, एक सीरीज मोड होता है क्रिस्टल ऑसिलेटर में, इसको भी आपको इसमें लिख देना है। उसके बाद जो अगला question है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर के छह पैरा, प्रमुख पैरामीटर लिखिए, उनका आइडियल और प्रैक्टिकल वैल्यू भी लिखिए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस question को आपको रट के जाना है, ये भी question आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। जो ओपैम होता है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं ओपैम, ऑपरेशनल एम्पलीफायर के छह पैरामीटर लिखिए और उनका आइडियल और प्रैक्टिकल वैल्यू भी लिखिए, ठीक है। तो ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको रट के जाना है, पढ़ के जाना है अच्छे से। अगला जो question है, मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर की वर्किंग को, वर्किंग प्रिंसिपल को समझाइए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको रट के जाना है। मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर की जो वर्किंग है उसको अच्छे से पढ़ के जाना है, उसका एक फिगर है, उस फिगर को बनाएंगे और उस फिगर के हिसाब से आप अपने, अपने वर्ड में उसके वर्किंग को समझा देंगे तो आपको अच्छा खासा नंबर इसमें मिलेगा, ठीक है। अगला जो question है, रेगुलेटेड पावर सप्लाई का ब्लॉक डायग्राम बनाकर इसके वर्किंग को समझाइए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो रेगुलेटेड पावर सप्लाई क्या होता है, इसका ब्लॉक डायग्राम बनाना है और इसके वर्किंग को समझा देना है, ठीक है। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन सारे लगभग इन सारे का जो भी question मैं आपको बता रहा हूँ, इन सारे का Video Lecture जो है ECD के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, ठीक है। बहुत ईजिली मैंने आपको समझा दिया है। तो लगभग इसमें से जितने भी question आपको मिल रहा है उसमें से लगभग सारे question उसमें प्लेलिस्ट में है, मैक्सिमम question. हो सकता है एक दो question ना हो तो उसको आप बुक से पढ़ लीजिए या कहीं और से पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
अगला जो question है, जेनर डायोड का क्लिपर सर्किट की तरह किस प्रकार उपयोग किया जा सकता है, समझाइए। ये भी question आपका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। जेनर डायोड का यूज करके क्लिपर जो सर्किट होता है कैसे हम लोग यूज करते हैं, इसको बताना है। अगला जो question है, ऑसिलेटर क्या होते हैं, ऑसिलेटर में किस प्रकार का फीडबैक यूज किया जाता है, समझाइए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये भी question आपको रट के जाना है। ऑसिलेटर क्या होता है, ऑसिलेटर में किस प्रकार के फीडबैक का यूज होता है, पॉजिटिव फीडबैक का यूज होता है या फिर निगेटिव फीडबैक का यूज होता है, और इसको समझाना है क्यों निगेटिव फीडबैक का यूज होता है, ठीक है। तो ये भी question आपको रट के जाना है अच्छे से। अगला जो question है, स्मिथ ट्रिगर क्या होता है, सर्किट डायग्राम से समझाइए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो स्मिथ ट्रिगर के बारे में आपको बताना है, इसका डायग्राम बना के समझाना है, ठीक है। तो ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको एग्जाम में रट के ही जाना है। अगला जो question है, आईसीज के फैब्रिकेशन के प्रमुख स्टेज को लिखिए। तो इसमें आपके पाँच पाँच से छः स्टेज होते हैं, आईसी को किस प्रकार से फैब्रिकेट करते हैं, ठीक है। सिलिकॉन के चिप पर आईसी को कैसे हम लोग कई सारे ट्रांजिस्टर को, कई सारे कैपेसिटर को, इंडक्टर को, ट्रांजिस्टर को कैसे फैब्रिकेट करते हैं, इसको समझाने के लिए आपको दिया है। लेकिन थोड़ा सा एक कॉम्प्लेक्स है, समझने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, हो सकता है आपको। अगर आपको अगर अच्छे से आ रहा है तभी इस question को टच करेंगे, ठीक है, नहीं तो अगर अच्छे से नहीं आ रहा है question तो मत कीजिएगा। लेकिन question जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। आईसी के फैब्रिकेशन के प्रमुख स्टेज को लिखना है। अगर आपको आ रहा है अच्छे से तो इस question को जरूर टच करेंगे। अगला जो question है, पुश-पुल एम्पलीफायर का सर्किट डायग्राम बना के उसके वर्किंग को समझाना है। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है और शायद इस एग्जाम में भी आपके पुश-पुल एम्पलीफायर आ जाए, ठीक है। तो पुश-पुल एम्पलीफायर क्या होता है, इसका सर्किट डायग्राम बना के इसके वर्किंग को समझा देना है, बहुत ही ईजी है, ठीक है। अगला जो question है, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। आपका एस एस I हुआ, एम एस I हुआ, एल एस I हुआ, वी एल एस I हुआ, यू एल एस I हुआ। इसका फुल फॉर्म क्या है? Small scale integration, medium scale integration, large scale integration, very large scale integration, ultra large scale integration. इसको बोलते हैं स्केल ऑफ इंटीग्रेशन, ठीक है। इस सारे प्रोसेस को बोलते हैं। तो इसमें क्या है कि आपका इसमें पाँच से छः लाइन, हर एक पॉइंट में पाँच से छः लाइन आपको लिखना होगा और आपको अच्छा खासा इसमें नंबर मिलेगा। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये इसको भी आप रट के जाइएगा, ठीक है।
अगला जो question है, टाइमर आईसी फाइव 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 पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। टाइमर आईसी भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट question है, इसको भी आपको रट के जाना है, ठीक है। टाइमर जो आईसी फाइव फाइव होता है, इससे रिलेटेड एक question तो पक्का है, आने वाला है, तो इसको आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा कि फाइव फाइव टाइमर आईसी क्या होता है, इस इसका यूज कैसे करते हैं, क्यों किया जाता है, ठीक है। ये सारे question है और इसमें आपका एक फिगर है, उस फिगर को ज़रूर बनाइएगा। तो ये भी question आपको रट के जाना है एग्जाम में, बहुत ही इंपॉर्टेंट question है। अगला जो question है, रेगुलेटर पावर सप्लाई तथा अनरेगुलेटेड पावर सप्लाई में डिफरेंस कीजिए। ये भी question आपको एक बार ज़रूर देख के जाना है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट question है, इसको एक बार देख के जाना है। अगला जो question है, ओपैम के एडर, सब्सट्रैक्टर, इंटीग्रेटर व स्केल चेंजर रूपों में सर्किट बनाइए, ठीक है। ओपैम का यूज हम लोग एज ए एडर भी कर सकते हैं, सब्सट्रैक्टर भी करते हैं, इंटीग्रेटर भी करते हैं, स्केल चेंजर के रूप में भी करते हैं। तो इनका अलग अलग फिगर होता है, अलग अलग सर्किट डायग्राम होता है, उसको आपको समझाना है। थोड़ा सा जो एक question थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन इस question को भी आपको देख के जाना है। ये भी कई कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला जो question है, सैंपल एंड होल्ड सर्किट पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। सैंपल एंड होल्ड सर्किट क्या होता है, इसका वर्क क्या होता है, किस लिए इसका यूज करते हैं, और एक फिगर इसका आता है, उस फिगर को भी आप डायग्राम को भी अच्छे से बनाएंगे, ठीक है। अगला जो है, ओपैम के इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर को समझाना है। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको रट के जाना है, ठीक है। ओपैम के इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग जो एम्पलीफायर है उसको समझाना है कि कैसे ओपैम का यूज़ करके हम इन्वर्टिंग एम्पलीफायर बनाते हैं और उसका यूज़ करके नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर भी बनाते हैं। तो इस question को भी आपको रट के जाना है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट question है ये भी। अगला जो question है, क्लैम्पर सर्किट का क्या कार्य है, बिना कैपेसिटर का यूज किए क्या क्लैम्पर सर्किट को डिजाइन किया जा सकता है। ये भी question आपके एग्जाम में आए हुए हैं, इसको भी, भी एक बार आप लोग देख लीजिएगा। अगला जो question है, फेज शिफ्ट ऑसिलेटर को सर्किट डायग्राम की हेल्प से समझाइए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको रट के जाना है, ठीक है। फेज शिफ्ट ऑसिलेटर क्या होता है, इसको डायग्राम की हेल्प से समझाना है, इसके वर्किंग को भी डायग्राम की हेल्प से समझाना है। तो इसको, इस question को आपको रट के जाना है, ये भी question आपके एग्जाम में आ सकता है। अगला जो question है, टैंक सर्किट क्या होता है, इसके वर्किंग को समझाना है। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको रट के जाना है, ठीक है। टैंक सर्किट क्या होता है, एल और सी का पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। टैंक सर्किट क्या होता है, इस तरह से होता है। ये आपका इंडक्टर हो गया हो गया और इसी के पैरेलल में कैपेसिटर लगा देते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, टैंक सर्किट बोलते हैं। टैंक सर्किट का और सारा भी कई सारा नाम है, ट्यून्ड सर्किट भी बोलते हैं, उसके बाद एलसी सर्किट भी बोलते हैं। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, हो इसका सबसे पॉपुलर नाम यही है टैंक सर्किट, ठीक है। इसको ट्यून्ड सर्किट भी बोलते हैं, रेजोनेंट सर्किट भी बोलते हैं, उसके बाद एलसी सर्किट भी बोलते हैं। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि हो सकता है दूसरे नाम से पूछ ले, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होने वाला है। लेकिन जो पॉपुलर नाम है इसका वो टैंक सर्किट ही है। तो इसका वर्किंग क्या होता है कि एक बार कैपेसिटर चार्ज होता है, इंडक्टर जो इंडक्टर लगा हुआ है वो डिस्चार्ज होता है, ठीक है। एक बार जो इंडक्टर लगा होता है वो डिस्चार्ज होता है, एक बार जो कैपेसिटर लगा होता है वो वो चार्ज होता है, ठीक है। इनका प्रोसेस यही है कि एक बार ये डिस्चार्ज होगा तो चार्ज होगा, ये चार्ज होगा तो डिस्चार्ज होगा। इसी पे वर्क करता है टैंक सर्किट। इसको एक बार देख लीजिएगा आप, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा टैंक सर्किट, ठीक है। अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट question है, सिंगल ट्यून्ड और डबल ट्यून्ड एम्पलीफायर का सर्किट डायग्राम बना के इसके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स भी समझाइए या फिर बनाइए। ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पाँच नंबर एक question आपके एग्जाम में आएगा पक्का है, ठीक है। सिंगल ट्यून्ड और डबल ट्यून्ड एम्पलीफायर क्या होते हैं, इनका सर्किट डायग्राम बना के इनका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स भी बनाना है। तो ये भी question आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस question को भी आपको रट के जाना है, रट, ठीक है, रट्टा मार के जाना है। अगला जो question है, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। क्रॉस ओवर डिस्टॉर्शन क्या होता है, बूट स्ट्रेपिंग क्या होता है, डार्लिंगटन पेयर क्या होता है, आईसी सात सौ इकतालीस क्या है और हीट सिंक क्या है। इन सारे टॉपिक को आपको रटना नहीं है, सिर्फ एक बार देख लेना है कि क्या होता है। अगर एग्जाम में आ जाता है तो आप, मुझे विश्वास है कि उसको आप अच्छे से लिख पाएंगे, ठीक है। इसको सिर्फ आपको एक बार पढ़ के जाना है इन सारे टॉपिक को जिस पे टिप्पणी करना है। अगर एग्जाम में आ जाता है तो उसको आप अच्छे से लिख पाएंगे। अगर इसका फिगर आपको डायग्राम याद है तो निश्चित रूप से उसको बनाएंगे। तो मेरा इस जो EDC का जो पेपर होगा उसमें आपसे यही कहना है कि हर question में आपको एक से दो फिगर ज़रूर से ज़रूर बनाना है। हर question में आपको फिगर बनाना है, जिससे क्या होगा, एग्जामिनर पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। अगर आप हर हर question में डायग्राम बनाएंगे, सर्किट डायग्राम बनाएंगे तो एग्जामिनर पे अच्छा इफेक्ट पड़ेगा और मैक्सिमम नंबर आपको मिलेगा, क्योंकि थ्योरी पे कोई इतना ध्यान नहीं देता है, हर कोई देगा ध्यान तो आपके डायग्राम पे ही देगा, ठीक है। डायग्राम अच्छे से बनाइएगा, हो सकता है इतना ना हो जाए कि कहीं पे गलती हो जाए।
लेकिन थोड़ा भाई गलती रहेगा तो चलेगा, उतना भी ध्यान नहीं दिया जाता है। लेकिन आप कोशिश करिएगा कि थोड़ा सा भी गलती ना हो डायग्राम में। थ्योरी में जो लिखते हैं उसमें गलती हो सकता है, चलेगा, उतना कोई पढ़ता नहीं है, लेकिन जो सर्किट डायग्राम है उसमें गलती आपका नहीं होना चाहिए। तो यही सारे थे आपका 25 या 26 मोस्ट इंपॉर्टेंट question. इसमें से मुझे लगता है आपके सारे के सारे क्वेश्चन जो भी एग्जाम में 15 क्वेश्चन आते हैं उसमें से 10 क्वेश्चन करना होता है, उसमें से सारे के सारे क्वेश्चन इसी से आएंगे, ठीक है। तो इन सारे क्वेश्चन को जो मैंने बताया कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको आप रट के जाइएगा, और जो मैंने बताया कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसको एक बार पढ़ के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद एग्जाम के बाद आप ज़रूर बताइएगा कि सर पेपर ऐसे आपका जो दिए थे बना के पेपर उसी से सारे क्वेश्चन आए हैं और पेपर बहुत अच्छा हुआ है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। मेरा यही कोशिश है कि आपका भी हेल्प हो, आपके दोस्तों का भी हेल्प हो, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी पता चल सके इंपॉर्टेंट question EDC जो सब्जेक्ट है उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से हैं, उनको अच्छे से प्रिपेयर करके एग्जाम में जा सकें और सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ उस सारे क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। जय हिंद।